हेलो फ्रेंड्स मैं हूँ अनब बुना और विलकम टू मैं चैनल आज मैं आपके साथ एक बहुत ही अच्छी वीडियो शेयर कर रहे हूँ अक्सर आपने दिखा होगा लोगों की दर्वाजी पर पानी से बरा कलश होता है तो काफी सारे लोगों को इसका मेनिंग नहीं पता यह क्यों रखते हैं किस लिए रखते हैं कब रखते हैं कैसे रखते हैं किस वज़े से रखते हैं और किस लिए रखते हैं तो आज की वीडियो में हम वही डिसकस करेंगे तो इसके लिए हमें कलश चीए यहाँ पे आप इस तरीकी का तामबे का कलश भी यूज़ कर सकते हैं या पीतल का जो आपके पास है बट स्टील नहीं होना चीए तामबा या पीतल उसके अलावा फूल यहाँ पे मैंने वही फूल लिये है जो मेरे गार्डन में थे मतलब घर में जो थे मैंने वही यूज़ किया है आप आपके पास जो फूलार है वो यूज़ कर सकते हैं जो मतलब रेगुलर आप पुजा में यूज़ करते हैं वो वाले फूलार उसके अलावा ये है चंदन, हल्दी, कुंकुं, अक्षत, एक कौईन है और ये है चावल काटा, इसको हम बाद में यूज़ करेंगे, रंगोली बनाने के लिए तो सबसे पहले हम लोग जो तामबे का कलश है, उसको अच्छे से पहले क्लीन करना है तो जो भी आपके पासे पीतल, तामबा वो आप यूज़ कर सकते हैं, तो यहाँ पे मैं पीतल का यूज़ कर रही हूँ, पीतल के कलश का, तो सबसे पहले हम लोग इसको टीका लगाएंगे तो यहाँ पे ये चंदन है, चंदन में मैं थोड़ा सा रोज़ वाटर डाल रहे हूँ, आप चाहो तो पानी भी डाल सकते हैं तो ऐसा rose water डाल की इसको हम लोग गिला कर लेते हैं इसके अलावा हमें शुद्ध जल की भी आवशक्ता होगी जो हम लोग कलश में डालेंगे अब मैं पानी डाल की चंदन को गिला की हूँ sorry rose water डाल के मैंने चंदन को हलका गिला किया है उसके बाद इस तरीके से मैं कलश के उपर तीका लगा रही हूँ आप चाहो तो इसके उपर स्वास्तिक भी बना सकते हैं जो भी आपको बनाना आता है या बनाना चाहते हैं आप वो बना सकते हैं इस तरीके से ही तांबे के या पीदल के कलश में पानी भरके हमारे मुख्य द्वार के पास हम रफते हैं तो हमारे घर में एक positive energy आती है और घर में जो भी negativity है वो बहार चली जाती है और यह माना जाता है कि जहां मुख्य द्वार सजाववा सुन्दर साफ सुत्रा होता है वहां लक्ष्मी माता आकर्शित होती है अभी मैंने चंदन का टीका लगाया है उसी के ओपर मैं कुमकुम का तेलक लगा रही हूँ कुमकुम को गिला करने के जरूरत नहीं क्यूंकि चंदन फूर्दी गिला है और इस तरीके से टीका लगा कर आप कलश को सुन्दर सजा सकते हैं उतना अच्छा पषिसे सजा सकते है अभी मैंने टीका लगा लिया है टीका लगाने के बाद अब हम इसके अंदर जल डालेंगे तो जल डालने के लिए जैसे कि मैंने बताया है हमें शुद्ध जल का ही इस्तमाल करना है मतलब जूटा पाणी यूज नहीं करना है आप शाहेए lived Pení पर जो भी यूज करो पानी शुद्ध होना चाहिए जिसकि इसमे पाणी आता है तो आप उस समय इसे भर के रख सकते हैं अब मैंने इसमें पाणी ड़ने के बाद आप मैं इसमें डालगे हूँ चंदन, हल्दी, कुंकुम, अक्षत और एक कौईन, एक रुपे का कौईन, पाच रुपे का जो भी कौईन आपके पास है आप वो उसमें डाल देना उसके बाद इसकी उपर आप जो भी घर में आपके पास फूल है वो फूल आप रख सकते हैं आप एक भी फूल रख सकते हैं दो भी वो आपके उपर डिपेंड करता हैं अगर आपके पास खुश्बु वाले फ्लार है तो और अच्छी बात है खुश्बु वाले फ्लार लग आप चाहो तो जो रंगोली है उसका भी यूज़ कर सकते हैं, बट अगर चावल के आटी से डिजैन बनाओगे तो ज्यादा अच्छा है, और कलश को आमे डारेक्ली जमीन के उपर नहीं रखना है, नीचे रंगोली बना के उसके उपर रखना है, अगर आपके पास टाइम न कर सकते हैं, अल्टरनेट डे कर सकते हैं, इनफेक्ट आप इवनिंग में भी यही सारा प्रोसीजर कर सकते हैं, अगर आप वरकिंग उमन है तो, अब रंगोली बन गया है, मैंने उसके पर कलश रखा है, तो कलश जैसे कि मैंने बताया, जब हम लोग बाहर से घर में सुन्दर होता है, सुशोबित होता है, वा लक्षमी माता आकर्शित होती हैं, और उस घर में सुक, शांती और समृद्धी बनी रहती हैं, और जब भी हम घर से बाहर जाते हैं, तो कलश को प्रणाम करके जाओ, तो हमारा दिन अच्छा होता है, और बाहर से ठके वे आते है तो कलश को इस तरीके से सजावा देखने से माइंड एकदम अच्छा रहता है और इस कलश का पानी हमें तुलसी के बौदे में या किसी भी बौदे में डालना है कही भी नहीं फेकना है फिर उसके बाद next day same यही procedure करना है कलश को अच्छे से वाश करके पानी भरके इस तरीके से रखना है जो हमारे family, हमारे culture में होता है जो मैंने देखा है, सुना है वो मैंने आपके साथ share किया है हो सकता है, आपके family, आपके culture में थोड़ा बहुत difference होगा तो जो भी difference है, वो आप मुझे comment करके जरूर बताईए अगर आपको यह information अच्छा लगा हो तो like, share और subscribe भी जरूर करे Thank you